नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको कि ड्राइविंग लाइसेंस के फाइनल टेस्ट के बाद आपको आगे क्या करना है। तो आपने ड्राइविंग लाइसेंस का जो फाइनल टेस्ट है वो दे दिया है, ठीक है। अब टेस्ट देने के बाद आपको आगे क्या करना है ये हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फाइनल टेस्ट के रिज़ल्ट की। तो जब भी आप फाइनल टेस्ट या फाइनल ट्रायल देते हैं, जहाँ पे आप बाइक चला के या जो भी फोर व्हीलर वगैरह है चला के दिखाते हैं, अगर आपने सिग्नल ठीक ठाक से पास किया है और आपकी गाड़ी बंद नहीं हुई, आपने ठीक जगह पे गाड़ी को स्टार्ट किया हुआ है, ठीक जगह पे बंद किया हुआ है, तो आप पास है। और वो जो सुपरवाइज़र होते हैं, जो ऑब्जर्व करते हैं, जो ट्रैफिक ऑफिसर होते हैं, वो भी बता देते हैं कि आप पास है कि फेल है। फिर भी अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इसके मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, तो ऊपर आपको लिंक पे, आई बटन पे लिंक मिलता होगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं कि आप ड्राइविंग लाइसेंस में पास है कि फेल है, रिज़ल्ट क्या है आपका, ठीक है। अगर आप फेल हैं तो आप क्या करेंगे, री अटैम्प्ट के लिए दोबारा से फिर से आप फ़ी पेमेंट करके आप दोबारा से जाके टेस्ट देंगे, ठीक है। अगर आप पास कर गए हैं तो क्या करना है ये जानेंगे हम इस वीडियो में, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है, वहाँ पे पता चल जाएगा कि आप पास है कि फेल है। अगर फेल है तो री अटेम्प्ट करना है, री अटेम्प्ट के लिए आप फ़ी पेमेंट करना है। अगर आप पास है तो फिर क्या करना है, आपको यहाँ पे स्टेटस में दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो ट्रायल हुआ है सत्रह चार को हुआ है, इसका फ़ोटो और सिग्नेचर कैप्चर मतलब वेरिफिकेशन में सत्रह चार को ही हुआ है। ये दोनों ही ड्राइविंग लाइसेंस टेस्ट से पहले या उसके बाद हो जाता है सेम डे पे, ठीक है। अब क्या करना है, उसके बाद ये टेस्ट का जो रिज़ल्ट है वो कितने तारीख को हुआ है, अट्ठारह तारीख को अपलोड हुआ है। और अप्रूवल कब आया डीएल का, अट्ठाईस तारीख को, मतलब सत्रह से सॉरी छब्बीस तारीख को, मतलब सत्रह से छब्बीस तक का ये जो पीरियड है इसमें आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इंतज़ार करना है, ठीक है। आप स्टेटस चेक कर सकते हैं तो उसमें पता चल जाएगा कि आपका एप्लीकेशन जो है कहाँ तक बढ़ा है। नॉर्मली ये समझ के चलिए कि ये जो वर्किंग डे होता है उस हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो लगभग दस दिनों का समय लगता है आपके फाइनल ट्रायल से लेके फाइनल टेस्ट से लेके ड्राइविंग लाइसेंस के अप्रूवल आने तक। तो जब तक ये अप्रूवल आता है, जब ये अप्रूवल आता है तो आपके मोबाइल पे एक एसएमएस चला जाता है कि योर ड्राइविंग लाइसेंस नंबर इतना has been approved, please click here to download your driving licence. तो आपको उस लिंक पे क्लिक करके भी ड्राइविंग लाइसेंस डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर जैसे मैं वीडियो में बता रहा बताया हुआ है मैंने कि कैसे डाउनलोड करना है, वैसे भी जाके आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और जब ये ड्राइविंग लाइसेंस डाउनलोड हो जाएगा या जब ये अप्रूवल हो जाएगा, उसे दो से तीन दिनों के बाद आपको या तो अपने जो मोटर व्हीकल्स के ऑफिस है वहाँ से जाकर ड्राइविंग लाइसेंस कलेक्ट करना है, या फिर बाई पोस्ट आपके घर पे हो सके तो चला आएगा। ये डिपेंड करता है RTO to RTO vary करता है ये प्रोसेस। बड़े बड़े सिटीज़ में बाई पोस्ट चलाता है और छोटे छोटे शहरों में मैक्सिमम में आरटीओ में जाके कलेक्ट करना पड़ता है, तो आप जाके कलेक्ट कर लेंगे। तो मोटा मोटी मान के चलिए कि आपको जिस दिन आपने ट्रायल दिया है, अगर आप ट्रायल में पास है तो उस दिन से दस दिनों तक आपको इंतज़ार करना है। इसके बीच में अगर मैसेज आ जाता है, एसएमएस आ जाता है, तो आपको क्या करना है, ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंट करना है और उसके दो तीन दिन बाद जाके आपको मोटर व्हीकल्स के ऑफिस से अपना ओरिजिनल ड्राइविंग लाइसेंस जो होता है वो कलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों ये रहा एक छोटा सा वीडियो जहाँ पर मैंने आपको बताया कि ड्राइविंग लाइसेंस के फाइनल टेस्ट देने के बाद आपको क्या करना है। तो आशा करता हूँ वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा, आपको पसंद पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।